हलो, वेलकम टू थिंक्स एंड फैक्ट्स चैनल, तोडें वी विल सी अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एनिमल्स फैक्ट नमबर वन, अ स्नेल कैन स्लीप फार थिरी एर्स, एक गोंगा तेन सालों तक सो सकता है जब ठंडग का सीजन आता है, तो गोंगा अपने आपको ठंडग से बचाने के लिए कुछ सेपरेटेट जगों पर जाकर के निस्करी अवस्ता में वहीं पर कई साल पड़े रहते हैं फैक नमबर डू, डिस्पाइट बोन्स, सार्क्स है इसकेलिटन आफ कार्डिलेज, हड्यों के बवजूत भी सार्क्स का गंकाल कार्डिलेज से बना होता है कार्डिलेज हड्यों की तुलना में कम डेंसिटी वाला एक लचीला मेटीरियल होता है जिसकी वज़े से सार्क्स का वेट कम होता है और वो आसानी से पानी में तैर सकती है Fact No.3 Muscutors produce very high sound मच्चर बहुत ही high frequency की sound पैदा करते हैं उसके पीछे कारण ये है कि मच्चर अपने पंको को काफी speed से फड़फडाते हैं जिसकी वज़े से उनकी आवाज कापी हाई पिछवाली होती है असीव है four stomachs एक बेड के चार पेट होते हैं क्योंकि एक फेड पेड पोधों की पत्यों तथा घास को खाती है इनको पचाना बेड के लिए आसान नहीं होता है इसलिए naturally उसके सरीर में चार पेट होते हैं जिसकी वज़े से उनको आसानी से पचापाती है fight no.5 white looking polar bear have black skin सपेड दिखने वाला धुरुवी बालू की तवज़ा काली होती है उसके पीछे कारण ये है कि काली तवज़ा गर्मी मतलब उसमा को आसानी से अपने अंदर आवसोसित कर लेती है जिसकी वज़े से polar bear थन्डी जगों पर जहां बर्प तक चम जाती है वहां आसानी से रह पाता है fight no.6 only two rats can create one million family in just 18 months केवल दो ही चुहे मिल करके just 18 महीनों में अपना परिवार एक मिलियन कर सकते है क्योंकि चुहों की बच्चा पैदा करने की चमता और अपने जन्रेशन को आगे पढ़ाने की स्पीड काफी तेज होती है fact no.7 house fly live from 7 to 21 days एक घर में पाई जाने वाली मक्खी की जिन्दगी 7 से 21 तक ही होती है fact no.8 horse and cow sleep standing गोड़े और गाए खड़े खड़े सो सकते हैं वास्तों में उनको गहरी नीद लेनी के लिए बैठना या लेटना पड़ता है लेकिन खड़े खड़े वो हलकी नीद ले सकते हैं जिसकी वज़े से वो उन्हें सोना भी ना पड़े तब पर भी काम चल सकता है fact no.9 elephants can not jump हाथी कूद नहीं सकते आप सोचते होंगे ऐसा कैसे हो सकता है तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि हाथीों काम वजन काफी जादा होता है अगर वो अपने चारों पैर उपर कर लें और जंप करने की कोशिस करें तो अपने सरीर को balance नहीं कर पाएंगे जिसकी वज़े से नीचे गिरने से उनको गंभी चोट भी लग सकती है फैक नमबर टेन Slots digest their food in two weeks Slots अपना बोजन दो सब्ता में डाइजेस्ट कर पाते हैं वैसे तो Slot का defecation system अलग होता है ये एक सब्ता में एक ही बार defecate करते हैं लेकिन ये तो खाते रहते हैं तो इनके पेट में बोजन कैसे पचता है इसके लिए इनके सरीर में बैक्टिरिया होते हैं और बोजन को पचाते रहते हैं फैक नमबर 11 3% ice in Antarctica इस penguin urine अंटार्टिका में टोटल ice का 3% हिस्सा penguin के toilet means urine से बना है इससे पथा चलता है कि पुराने समय में अंटार्टिका में बहुत ज़्यादा भारी संक्या में penguins होते होंगे लेकिन अब climate change की वज़े से इनकी संक्या काफी ज़्यादा घटी है आउस्तन एक गाय अपनी पूरी जिन्दिकी में दो लाख ग्लास मिल्क देती है एक शुतुर मुर्ग की आख उसके ब्रेन से बड़ी होती है वास्तो में शुतुर मुर्ग का ब्रेन बहुत छोटा होता है एक मेडग ओमिट नहीं कर सकता है जब किसी मेडग के सरीर में कोई चहरीला पदार्द चला जाता है तो वो उसको बाहर निकालने के लिए अपना पूरा पेट बाहर निकाल देता है एक टाइगर मारने के बाद अपने पैरों पर खड़ा रह सकता है वास्तों में टाइगर के पैर काफी ज़्यादा मजबूत होते हैं मारने के बाद अगर उसको उसके पैरों पर खड़ा कर दिया जाता है तो वो खड़ा रह सकता है शुरों का हर्ट जो खोन को पूरे सरीर में पंप करता है उसका उपयोग मनुस्यों के हर्ट की जगे पर किया जाता है इसके पीछे कारण ये है कि इनका हर्ट मनुस्यों के हर्ट की ही तरह होता है और उसी की तरह काम करता है एक निरास कुत्ता अपनी पूछ लेप्ट की तरफ मोड लेता है और जब एक कुत्ता खुस होता है तो अपनी पूछ राइट मोड लेता है पांडाज वहीं पर सो जाते हैं जहां पर उन्हें नीद महसूस होती है वैसे पांडाज को अपने बोजन के लिए काफी जादा समय तक जागे रहना पड़ता है इसलिए वो उच्छे पेड़ों पर जब नीद महसूस करते हैं सो जाते हैं क्योंकि वो उच्छे पेड़ों पर काफी उच्छे होते हैं इसलिए उन्हें किसी दूसे जानवर के सिकार हो जाने का खत्रा भी नहीं सताता एक भेड़ को खुद का अपना एक डॉक्टर होती है भेड़ के अंदर ये निचुरल होता है जब भेड़ को कोई बीबारी महसूस होती है तो वह विशेस परकार की घासों को ही चरती है जिससे कि उसकी बीमारी ठीक हो जाए आप सभी लोग जानते हैं कि उसेन बोल्ट दुनिया के सबसे तेज धावक रहे हैं लेकिन एक पिल्ली अच्छी मतलब काफी लंबी दूर तक जंप करने वाली और काफी उचाई तक जंप करने वाली जंपता वाली होती है अगर पिल्ली को रेगुलर ट्रेनिंग दी जाए तो निश्च दूरूप से बहुत अच्छी एथलिक बढ़ेगी और उसेन बोल्ट को भी हरा सकेगी